क्या नम है आपका संभू बनर जी कहा रहते हैं आप कलूंगा कलूंगा सुरताओं से मैं मुखातिब एक मित्र से कर रहा हूं कि इनको काफी अर्षे से पाउं की समस्या थी डॉक्टर क्या बोला था कि क्या तकलिफ है आपको ऐसा कुछ तकलिफ नहीं बताया लेकिन आपका स पाउं में था और एक बार कपड़े को हटाएं फुल प्रेंट को हटाएं और पूरा यहां से यह पाउं औरो पाउं भी खोली है दोनों को सटाई यह तो यह तस्वीर के अधार पर साफ जाएर है कि बाया पाउं थोड़ा पतला है ठीक है न और दाइना पाउं इनका समान दाइन नहीं है सरीर के अधार पर तो उस वक्त क्या होता था मित्र आपको कमर से लेकर गुटने तक में दरद रहता था और चल फिर सक नहीं सकते थे अब कितने साल से यह डियक्षान फुट सप्लिमेंट आप खा रहे हैं करीब साल भर हो गया और तब से लेकर अभी तक ज पहले जो आप चल फिर नहीं सकते थे अभी आप चल सकते हैं जड़ा चल के दिखाएंगे यह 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 अच्छा फिर जाईए आप तो आराम से आप चल सकते हैं, पहले ऐसा चलते थे, पहले ऐसा चल सकते थे, नहीं चल सकते थे, अभी आप आराम से चल सकते हैं, अगले साल था हमारा पूरा तकलिफ था, अभी आप पूरी तरह से, थंडिट स्टाइम में अगले साल पूरा तकलिफ था, चलो, इश्वर की क आपको ऐसा लगता है कि सेज जो 20% बचा है वो भी आपका आगे 7 से ठीक हो जाएगा चालता तो हूँ कि अच्छा हो जाएगा और विश्वास एक साल में आपको मिला या नहीं तो इसी विश्वास की कड़ी को और आगे बढ़ाते हुए सेज जो 20% आपका बचा है वो हम देखेंगे उससे उनको प्रेड़ना मिलेगी तो आप दूसरों के लिए क्या कहना चाहेंगे यह डियक्षन का फूट सप्लिमेंट लाब दायक है या नहीं खाना चाहिए और आपको पता है यह दवा नहीं एक खादिय पदार थे तो संभू जी इश्वर करें आप और कलूंगा में कोई बस थी मिलन गली में अच्छा आपको यह डियक्षन फूट सप्लिमेंट किनके द्वारा मिला था आपके थुरू मिला था आपका क्या नाम है मोहंदत्ता आपका क्या कॉंटेक्ट नमबर है हम रहें चेन चेन में रहते हैं क्वाटर नमबर इफिप्ट अगर इनके संभू जी के बारे में इस चित्र को देखकर वीडियो क्लिपिंग देखने के बाद अगर लोग आप से संपर करें तो आप उनको इस टेलिफॉन पर रहा है चलो इश्वर करें आप इसी तरह से लोगों की शेवा करें और संभू जी हमारी शोग कामना है ऐसली क्या तक्लिफ था उनको उसको हब हुआ हथा है और अभी शे में काफी जो पीके कितने साल था इस उनको करें चे साल से था अच्य अभी एगदम इन aware कहन अ अब दब Than्ट दवाई बंद होगया यहीं चल तै खळी काफी दो टैंवें किया बात है इसुर करें आपकी पतनी और आप स्वेंग भी पिए अभी दवाई खा रहें तो चलो बढ़िया है इस्वार करें आप सारा परिवार और मित्र को सहित परीजनों को आप डियेक्शन फूट सप्लिमेंट से शेवा दे रहे हैं इस्वार करें आपकी इस भावना को बरकत मिले और दूसरों को भी आपने वीडियो क्लिपिंग में आने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद थैंक यू